आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्त कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगा कर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन आप पर बैनर में दिया पर बैनर में के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खोदिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते हैं, य साथ ही अब आप जूम अप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं, यह सब माया वेब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है, आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं, उन्हें अपना छात्र बनाएं और कक्षाई लें, एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे च्यूशन छात्र मिलते हैं, इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाई बन गया है, यह साबित करके कि शिक्षा केवल एक व्यवसाई नहीं है, अपने कौशल को साबित करें, बहतर आए प्राप्त करें, अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे, नियमित ट्यूशन शिक्षकों के लिए महस 250 रुपे प्रतिमाह में ओनलाइन ट्यूशन लेने के लिए एक वैब पोर्टल तयार है, रोबोटिक्स कक्षाओं के माध्यम से आए अर्जित करें, अगर आप सिर्फ एक बार क्लास लेते हैं, तो आपको बाद में क्लास नहीं लेनी पड़ेगी, बिना किसी की मदद के अभी देमो आजमाएं। ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के लिए आपको एक वैब साइट बनानी होगी, यह बहुत महेंगा है, लेकिन सामान्य शिक्षक इस वैब साइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं। प्रोबोटिक्स क्लास क्या है? प्रोबोटिक्स कक्षाएं एक वेब पोर्टल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं हैं, जो एक बार ली गई ट्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उप्योग करती हैं. वेब पोर्टल पर डैनिक कक्षाओं के विडियो और नोट्स की सूची बनाएं. इनका उप्योग बाद में बिना कक्षाएं लिए छात्रों को ट्यूशन कक्षाएं देने के लिए किया जा सकता है. शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है. अधिक जान पाथ्यक्रम, कॉलेज पाथ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाध्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पी एस्सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विग्यान, दर्शन. यह सब विशय जैसे सभ अधी विशयों में कक्षाएं ले सकते हैं. शिक्षक छात्रों से फीस कैसे लेते हैं? फीस सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए. इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पैमिंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर्शित करन क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वैब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है. शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है. माया पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन इंट्यूशन सुविधा की दर क्या है माया बहुत कम मास से किराया लेती है अधेक जानकारी के लिए मूल्य देखें क्या मुझे भुगतान करने से पहले डेमो मिल सकता है जी हां बिलकुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा शिक्षकों के लिए डेमो प्राप्त करने के डेमो उपलब्ध होगा डेमो कितने दिनों में उपलब्ध होगा यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आपको पहले साथ दिनों के लिए सबी सुविधां के साथ एक डेमो प्राप्त होगा मत भूलो, यदि आप एक शिक्षक हैं, तो केवल पहली बार शिक्षक के रूप में पंजी करण करें यदि आप एक छात्र के रूप में पंजी करण करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे शिक्षक का पंजी करण कैसे करें? डेमो कैसे प्रापत करें? अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करण करें. पहले इस फॉर्म को भरेईन नियम और शर्तने स्वीकार करें. रजिस्टर पर क्लेक करें. अपने मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर सक्रियन मेल खोलें. सक्रियन लिंक पर क्लेक करें. Member Login का चयन करने के बाद अपना Mail ID और Password दर्ज करें और फिर Login करें यह आ Google के साथ Login चुने देमो अब तैयार है अपनी Profile संपादित करें यह विडियो देखें अपना पार्थ्यक्रम और Module बनाएं डेमो के बाद Maya Web Portal का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है? खृप्या यह कीमत देखें इस पोर्टल पर कितने पार्थ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं? पार्थ्यक्रम असीमित के रूप में सूची बद किया जा सकता है इस पोर्टल में कितने चात्रों को जोड़ा जा सकता है? आप असीमित चात्रों को जोड़ सकते हैं क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है? आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं अभी रजिस्ट करें और अधेग जानकारी के लिए डेमो आजमाएं पार्थ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है एक बार शिक्षक बंजीकृत हो जाने के बाद पार्थ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं PDF कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें इस पर हर जगह वीडियो होंगे आए इन वीडियो को देखें और पार्थ्यक्रम की सूची बनाएं मैं एक छात्र हूँ, क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा? नहीं, यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्थ है छात्र शिक्षक और पाठ्यक्रम पा सकते हैं लेकिन ट्यूशन फीस सीधे शिक्षकों को देनी होगी मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पाठ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूँ? पार्थ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें स्थान दर्ज करें और खोजें अब आप चैनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्यस्थानों के नामों से खोजें, वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें, अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पता, WhatsApp नमबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं, यहां आप सीधे शिक्षकों के WhatsApp से पर चैट कर सकते हैं, यहां शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं, लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं, तो आपको पंजी करन या लॉग इन करने की आवश्शकता है, एक रजिस्टर क्या है, लॉग इन क्या है यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा, यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा, मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में करन करते हैं तो आप इस पोर्टल पर अध्यान नहीं कर पाएंगे सबसे पहले छात्रों को यहां पंजी करन करना होगा इन सभी फॉर्म को भरें आपके मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोलें एक्टिवेट लिंक पर ख्लेक करें रजिस्ट अब प पहुझ अपनी मेल आईडी और पासवर्ट से लॉग इन करें या गूगल के साथ लॉग इन का चैन करें उन विशयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यक्ता है इसके लिए यहां खोजें खिजदden करें अबढ है तो करेंबस्बं हो खोले में आवर्ट vita primeiro खोजेम से अजकी करें खोजें इसके च्छिवें श्बत्तों करेंदिन टुम ऐसरेसे टिल अंपकों करें तीवेंश्यक्ष अक्रीओ किरेसे लॉगबиком participate in है अजम. झाल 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 झाल